आप सभी का गुलिस्तान ने उसमें स्वागत करते हैं आप जानते हैं देजबर की तरह G20 के हवाले से Y20 की शुरुआत लह में हुआ है और आप जो Y20 को ऑफिशल से उन्होंने कटेन रेज करके आने वाले समय में यानि तीन दुनों के लिए किस तरह की इवेंट Y20 के हवाले से लिह में देखा जाएगा उस वाले से उन्होंने ब्रिफिंग दी है और आपको बता दे चले Y20 के इस खास प्री सब्मिट में लगबग 100 डेलिगेज्स 30 प्लस केंट्री से शिरकत कर रहे हैं और जितने भी डेलिगेज्स लिह में आज पोंचे उनका ग्रांड देखा गिया है और बताया जा रहा है कि इस बार का जो Y20 सब्मिट है इसमें बड़े लिवल के हम इशूस के उपर डिसकस किया जाएगा जिसमें खासकर पीस बिल्डिंग को लेके इनोवेशन को लेके और उसके अलावा जो दूसरे अहम इशूस हैं आज के टाइम पे जो क्लाइमेट चेंज कोले के जो इशूस हैं इन्वार्मेंट कोले के जो इशूस हैं उनके उपर डिसक्रिशन आने वाले वक्त में टेलिबरेशन तीन दनों में किया जाएगा आपको बताते हैं चले कल 26 एपरिल को जो जितने भी डेलिगेट से उनको लह लदाख के जो वहां पे उनको लिया जाएगा और परसों यूनिन मेनिस्टर और मिनिस्टर आफ यू दे फिज अनुराक सिंग ठाकूर बे शिर्कत करेंगे Y20 के सम्मिट में और जितने पिडिलिगेट्स हैं उनके साथ डिसकस किया जाएगा और आपको बताते चले रन अप इवेंट के साथ से लदाख के अंदर G20 के हवाले से मुक्तलिफ कॉलेजिस्ट और यूनिवस्टी इसमें अलग अलग इवेंट्स देखा गया है तलाल Y20 के फाले से पलबल के अबडेट्स आप तक हम पहुंचाते रहेंगे आप हमारे साथ बने रहेंगे क्या अलग बूल यूनिवस्ट ले, लेक वाजिस अप्रुप बने प्रबाद़ के अब्रेट्पर बने ले चुट्प्री आप्रश, प्रशवीज प्रशवीर बने रहें से लेकरीजिस्ट्रव्सूनिवस्ट के गूले जजिए टीन के हम आटीने बने ले खनी सी बचते बच्ट सेज़ के लिए व्याज के लिए गिए बवागी अडिए अश्य श्यांपSर सेज़ कि अबषright इन अडिक मेइ बछर कोस्ट बेसे सेंधं इनाख़ में अबदी आप पार्फ पार्व और को सबुड और ऋन्य है इनाख़ श्राप इनाख़ तेने विए लिए कि आवाजिक प्रूच गां कि एक मेंफ बॉंय कि ईक members इंवार के बदी पान फ़े इंग खरी थे एप्र बॉल्म weुम एंट अफिर So we are young scientists and we are working for developing science and technology. So we are basically contributing in the developments of science and technology and in youth. It's one of the most inclusive and diverse youth 20 meetings in the history of Y20. Being part of the Y20 OCs and the culture that has been continuing for past 10 to 12 years. In Ladakh, they will also have an opportunity to go around to see a few important places. This is part of the G20 experience. It's an experience to see some of the monasteries that are around here, local culture, local food. And they in turn will take the message of lay all over the world. So this is a very important opportunity for these youth who have arrived from all over the world to experience this city.